ओम स्री गनी शाय नमदूस्तू एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज इकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चार जन्वरी गुरुवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन मकर राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग उसे रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंच सके चलि दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आपका प्रियास आज आपको अच्छी कामिया भी दिला सकता है यदि आप राजनीती में विश्वास रखते हैं तो इस समय प्रियास कर सकते हैं आपको सफलता प्राप्त हो सकती है संतान पक्ष आज अनुकूल रहने की संभावना बन रही है आज आपको अचानक धन प्राप्ती के भी अवसर प्राप्त हो सकते हैं इसमें आपका भग्य अच्छा साथ देगा साती सात आज आपके प्रतेक कारे सरलता पूरुवक संपन होंगे किसी मनोहर इस्थल पर प्रवास हो सकता है पुराने मित्रों से मुलाकात होगी जो लाबदैक रहेगी घर की साज सजावट में नयापन लाएंगे वहन शुक भी आज आपको प्राप्त होगा नई योजनाए और विचारधरा की नवीनता से व्यपार प्रगर्ती की दिसा में अगरसर होने लगेगा कला के प्रती आज आपकी अभी रूची विशेश रहेगी आपकी आज अनेको एक्छाएं पूरी हो सकती है जिससे आप प्रसन चित रहेंगे और बहुत समय से अटकी हुई कोई यो और संतानों के मामलों में आनंद और संतोस की भवना का अनुबब होगा इश्वर की आरादना जाप और अध्यत्मिक्ता आपको सांतिक अनुबब कराएंगे कार्य छेत्र में अपनी मेहनत से सफलता मिलेगी इसके फलसरूप आत्म विश्वास बढ़ेगा और मन उत्साहि मिलेंगे विध्यारती मोज मस्ती करेंगे और पढ़ाई में जो मेहनत की है उसका फल सफलता के रूप में भी मिलेगा दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज का समय आपके लिए काफी उतार चड़ाप से भरा रहने के ब नेथा आप फाइनेंशियल समस्याओं के बीच खुद को गहरा पाएंगे कार्यभार की आज अधिकता रहेगी जिससे शाररिक तता मांसिक रूप से ठकान का अनुबब करेंगे मनोरंजन सौंदर्य प्रशादन आभूशन आदी के पीछे आज खर्च हो सकता है तनाव से बचने के लिए अपना कीमती वक्त बच्चों के साथ गुजारें जल्दबाजी में फैंसला ना लें ताकि जिन्दगी में आगे आपको पच्चताना ना पड़ें साति साथ अपना काम किसी और पर ना टालें और स्वेम अपना कार्य करने की आदर नालें माता-पिता का अवस्चे ध्यान रखें क्योंकि उनकी सेवा के बिना भग्य और सुक की प्राप्ति असंभव है। साथि साथ किरोध पर नियंत्रन एम वानी पर आज आपको सहियम रखना पड़ेगा। ऐसा ना हो कि किसी का भला करने की आफत को गले आप लगा बेठें। आग, पानी और वाहन दुरघटना से समल कर रहें। बदनामी और निसेदादमक विचारों से दूर रहना आपके लिए हित कर रहेगा। दैनिक कारों में थोड़ा अवरोध आएगा। साथी साथ कुछ परिस्तितियां आज ऐसी बन सकती हैं जो तनाव बढ़ाएंगे। धरमे कारों के पीछे धन खर्च हो सकता है। नए काम में रुकावट आ सकती हैं। समस्याओं को सुल जाने के लिए किसी की सला आप अवश चलें। दोस्तों से वाद विवाद करने से बचें। बहस करने से मुसीबत में आज आप फस सकते हैं। यात्राओं को भी आज आप टालें। आपके लिए अच्छा रहेगा। दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली हैं। दोस्तो प्रेम संबंदों को मदूर बनाए रखने का प्रियास सफल हो सकता है, दामपत्य जीवन आज अच्छा हो सकता है, दामपत्य जीवन में तनाव उत्पन हो रहा है, वहवी आज समाप्त हो सकता है, आपको लव पार्टनर के साथ रोमांस करने का भरपूर मुका और आपके रिस्ते में मजबूती आईगी, अपने प्रेम प्रसंग के बारे में इधर उधर की बाते ना करें, आपको अपने जीवन में प्यार और रोमांस का स्वागत करने के लिए तयार रहना चाहिए, यदि आप किसी रिस्ते में पहले से हैं, या किसी की तलास में हैं तो वे मिल सकता है तो आपको इस मामलों में खुसी मिल सकती है रोमांटिक आकरशन की आज संभावना है मनोरंजन के लिए आज आप उनके साथ सिनेमा देखने जा सकते हैं और लंच वे डिनर भी आप साथ करेंगे दोनों के बीच कोई तोफो का भी आज आदान प्रदान होगा दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वेवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों कारे भार की आज अधिकता रहेगी लेकिन अपने प्रियासों से कारों में आपको सफलता मिलेगी वेवसाय में धनलाब और नौकरी में तरक्की के योग रहेंगे अधिकारी आज आपके काम से प्रसन रहेंगे प्रॉपर्टी में निवेश करना लाबदायक रहेगा कारे छित्र में आज माहूल काफी अच्छा रहेगा और वेपार वेवसाय में आपको सफलता अच्छी प्राप्त होने की संभावना रहेगी आर्थिक लाब प्राप्ती के रास्ते खुल सकते हैं धनलाब संचे करने का भी प्रतन सफल हो सकता है साथि साथ आज आज आपको अपने वेवसाय को लेकर कोई यात्राएं हो सकती हैं जिनका आपको शकारात्मक प्राप्त होगा जिनका आज की स्तिती आपके लिए काफी अनुकूल रहने वाली है और इस समय कुछ अच्छा लाब आपको प्राप्त हो सकता है जिसका आप लंबे समय से इंतजार कर रहे थे विध्यार्तियों के लिए भी दिन आज का मिला जुला रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं जापका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो ब्रहम भे वे पीडा की इस्तिती आज उत्पन होने के पूरे आसार बने हुए रहेंगे खान पान पर आज आपको विसेज ध्यान देना होगा वरना पाचन किरिया खराब हो सकती है जिसके कारण पूरे दिन मन खराब रहेगा स्वैम का ध्यान रखें और खुद को किसी भी तरह मांसिक रूप से कमजूर ना पढ़ने दें तनाव को दूर करने के लिए अपनी जीवन सैली में थोड़ा बदलाव लाएं इसके लिए आप अपने खान पान पर ध्यान दें और अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशे सुपाई क्या है दोस्तो आज आप इसनान आदी से निर्वत्र होने के बाद पूजा घर में हल्दी की माला लटकाएं और भगवान श्री लक्षमी नाराण के मंदिर में जाकर उनको आप लड्डू का भूग लगाएं और अपनी मनों काम नए मांगें जा दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान श्री हरी विश्णो जी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल और आपको ऐसा करने से जल्द ही विशेश लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान श्री हरी विश्णो जी का अशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स वोक्स में जैश श्री हरी विश्णो वस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन् झाल झाल